Hello everyone, last lecture जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम का था उसमें ऑर्गन का जो डिफॉर्मिटी था उसमें हमने देखा था जो टेस्टिकुलर टॉर्शन रहता है वो क्या रहता है, हाइड्रोसिल एग्जैक्टली क्या रहता है, हाइड्रोसिल मीन्स पानी जो है वो कैसे फॉर्म हो जाता है, उसके कौन से कौन से टाइप्स है। अल्सो हमने देखा था इनफर्टिलिटी मेल की वजह से हो जाती है, उसमें कौन से कौन से कॉजेस है, मीन्स उसमें स्पर्म का काउंट लो है क्या, या स्पर्म जो है वो मैच्योर नहीं हुए क्या, या हेल्दी स्पर्म फॉर्मेशन नहीं हुआ, या कुछ जेनेटिक इश्यूज रहते हैं, या एनवायरनमेंट के फैक्टर की वजह से जो है वो मेल इनफर्टिलिटी रहती है, नहीं तो आपकी जो लाइफस्टाइल रहती है वो कैसी चेंज हो जाती है, उसके बारे में हमने पूरी जानकारी ली है। अभी के लेक्चर में हमको जो नेक्स्ट डिसऑर्डर्स रहते हैं जैसे कि Epididymitis इन्फेक्शन रहते हैं Epididymitis को होने वाले, उसके बारे में देखना है। ऑल्सो हमको prostate gland जो है वो क्या रहती है और उसकी जो डिफॉर्मिटी रहती है उसके बारे में हमको पूरी जानकारी लेनी है, जैसे कि prostate cancer क्या रहता है, prostate enlargement क्या रहता है, इसको क्या बोला जाता है, इसके बारे में हम पूरी जानकारी लेंगे। सो, क्या रहती है prostate gland? एक ग्लैंड रहती है, वो क्या प्रोड्यूस करती है, प्रोस्टेटिक फ्लूइड सिक्रेशन करती है जो सीमेन का प्रोडक्शन करने में मदद करती है। ये जो prostate gland है वो प्रेजेंट रहती है बिलो आपके ब्लैडर के। ये जो ब्लैडर है ऊपर जो दिख रहा है ये ब्लैडर है और उसके नीचे ये जो ग्लैंड है उसको हम prostate gland बोलते हैं। जब ये ग्लैंड बढ़ जाती है तब क्या हो जाता है, इसमें बीच में जो यूरेथ्रा रहता है, यूरेथ्रा हमने क्या बोला था, यूरिन पास आउट करने वाला जो ट्यूब है उसको हम यूरेथ्रा बोलते हैं। जब ये ग्लैंड बढ़ जाती है तो उसके ऊपर जो यूरेथ्रा है जिसको हम प्रोस्टेटिक यूरेथ्रा बोले हैं, हमने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में उसके पूरे ऑर्गन्स के बारे में देखा है। ये जो प्रोस्टेटिक यूरेथ्रा रहता है वो दब जाता है और उसके ऊपर कंप्रेशन आ जाता है। ऑब्वियसली ऐसा कंप्रेशन आने की वजह से यूरिन जो है वो बाहर प्रॉपर आता नहीं और ये जो पेशेंट्स है इनको urination में प्रॉब्लम रहते हैं। ऑल्सो ये जो आपका यूरेथ्रा है यही पासिंग करता है सीमेन को, सीमेन जिसमें स्पर्म प्रेजेंट रहते हैं। सो एनलार्ज prostate क्या रहता है, बहुत सारे मेल्स में ये जो prostate है उसका enlargement धीरे धीरे हो जाता है और जैसा जैसा एज हो जाता है वैसा ये जो prostate है वो ज़्यादा बड़ा हो जाता है और इसकी वजह से जो ओल्ड एज रहते हैं मेंस उसमें यूरिन का जो प्रॉब्लम है वो ज़्यादा रहता है, क्योंकि वो जो prostate है वो दबा देता है आपके यूरेथ्रा को, जहाँ से आपका यूरिन पास आउट हो जाता है उसको। ये जो आपका prostate है उसका एग्जैक्ट कॉज जो है वो अभी तक डिस्कवर्ड नहीं हुआ। बहुत सारे चीज़ों में आपके जो हार्मोन्स है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहते हैं। जैसे जैसे आपका एज बढ़ जाता है वैसे वैसे हार्मोन का जो बैलेंस है उसको डिस्टर्बेंस आ जाता है और डिस्टर्बेंस आने की वजह से ये जो prostate है वो एनलार्ज होती होगी, ऐसा कंसिडर किया जाता है। अभी ये जो prostate enlargement है जिसको हाइपोप्लाजिया ऐसा भी बोलते हैं, ऐसा जो हाइपोप्लासिया है और प्रोस्टेटिक enlargement है उसमें कौन से कौन से रिस्क फैक्टर रहेंगे? सबसे पहले आपका एज रहेगा, एज जो है वो ज़्यादा हुआ तो क्या हो जाएगा, इसमें जो हार्मोन्स है उनका बैलेंस नहीं होगा। जो 40 से ज़्यादा जिनका एज है उनमें ऐसे जो सिम्टम्स है वो कभी-कभी समझ में आते हैं। 40 से ज़्यादा जो 60 के बाद है ये जो सिम्टम्स है ये थोड़ा बहुत सिवियरिटी में जाते हैं। इनका एज 80 हुआ है, इनमें बहुत ज़्यादा ऐसे सिम्टम्स जो है वो पाए जाते हैं। तो अभी आपको समझ में आया, 40 के बाद ये जो हार्मोनल चेंजेस है वो थोड़े-थोड़े होते हैं, लेकिन prostate पे उस पर ज़्यादा कंप्रेशन नहीं आता, या यूरेथ्रा जो है उसमें यूरिन प्रॉब्लम जो है वो थोड़ा बहुत चेंजेस हो जाता है, लेकिन 60 के बाद ये जो है वो थोड़ा सिवियरिटी के ऊपर, मॉडरेट टू सिवियरिटी के ऊपर बीच में रहता है। तो 80 एज के बाद ये जो है वो बहुत सीवियर हो जाता है, उसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। Next is the family history. में फैमिली हिस्ट्री है, फादर को है, ब्रदर को है, ऐसे मैन में फैमिली हिस्ट्री के वजह से prostate enlargement होने के चांसेस रहते हैं। ऑल्सो नेक्स्ट कॉज क्या रहेगा, डायबिटीज़ एंड हार्ट डिसीज। जिनको डायबिटीज़ है, हार्ट डिसीज है, उनमें भी prostate enlargement का जो चांसेस है वो ज़्यादा पाया जाता है। जो पेशेंट में बीटा ब्लॉकर जैसे मेडिसिन लिए जाते हैं, जिनको ब्लड जो है वो उसको डाइल्यूट करने की ज़रूरत रहती है, ऐसे पेशेंट में और हार्ट का जो रेट है उसको कंट्रोल करने के लिए एक्सटर्नल बीटा ब्लॉकर जैसे मेडिसिन यूज़ किए जाते हैं, उनमें prostate की जो प्रॉब्लम्स है या प्रोस्टेटिक enlargement जिसको बोलते हैं, BPH बोलते हैं, ऐसे प्रॉब्लम्स ज़्यादा दिखाई देते हैं। नेक्स्ट इज द लाइफस्टाइल. इनमें फैटी चेंजेस है, जिनमें फैट है, एक्सरसाइज कम कर रहे हैं, उनमें भी प्रोस्टेटिक enlargement के चांसेस बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। तो अभी आपको समझ में आया प्रोस्टेटिक ग्लैंड है वो उसमें enlargement हो जाती है। Enlargement क्यों हो जाती है? aging के वजह से, फैमिली हिस्ट्री के वजह से और डायबिटीज जैसे जो डिसीजेज रहते हैं इसकी वजह से, और उनका जो लाइफस्टाइल है उसमें एक्सरसाइज बहुत कम करते हैं ऐसे पर्सन इनमें, और जो हार्मोनल इम्बैलेंस है इसकी वजह से प्रोस्टेटिक enlargement पाया जाता है। नेक्स्ट इज द प्रोस्टेटाइटिस. अभी कौन सा भी इन्फेक्शन रहेगा तो उसको टाइटिस ऐसे हम डिफाइन करते हैं। इन्फ्लेमेशन मीन्स उसमें सूजन आया, इसको हम इन्फ्लेमेशन ऐसा बोलते हैं। ऑब्वियसली ये जो है वो वहाँ पे एक ग्लैंड प्रेजेंट है, वो एनलार्ज हुई, उसको इन्फेक्शन हुआ, pain हुआ, तो क्या हो जाएगा, यूरिन को डिफिकल्टी हो जाएगी। अल्सो जो आपका थाई है और पेल्विस है, इसके बीच का जो एरिया है और जो पेल्विस रीजन है और जेनाइटल एरिया है, इसमें pain हो जाता है। अभी ये जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है ये कॉमन रहता है, लेकिन सभी में बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से प्रोस्टेटाइटिस हुआ है ऐसा कंसिडर नहीं किया जाता। सिम्टम्स क्या रहेंगे प्रोस्टेटाइटिस के? ऑब्वियसली यूरिन को प्रॉब्लम रहेगा, तो हाँ डिसयूरिया ऐसा बोलते हैं। यूरिन बाहर छोड़ने का जो प्रॉब्लम है उसको हम डिसयूरिया ऐसा बोलते हैं। डिफिकल्टी यूरिनेटिंग, अभी ड्रिबलिंग मीन्स क्या, धीरे धीरे ये जो यूरिन है होती रहती है, थोड़ा थोड़ा करके ये जो है ये urination के प्रॉब्लम रहते हैं। ये जो पेशेंट है इनमें नाइट को, रात को बहुत ज़्यादा टाइम urination को, यूरिन को जाना पड़ता है और यूरिन जो है वो अर्जेंटली बाहर फेंकना पड़ता है। क्लाउडी यूरिन रहता है और कभी-कभी ये जो पेशेंट्स है इनमें यूरिन में ब्लड आने के भी चांसेस रहते हैं। pain रहता है ग्रोइंग एब्डोमिनल एरिया में, ऑल्सो ये जो है वो स्क्रोटम और रेक्टम पार्ट में भी pain रहता है। ऑब्वियसली इसकी वजह से पेनिस और टेस्टिस जो है इसमें डिस्कम्फर्ट पैदा हो जाता है। पेनफुल इजैकुलेशन जो है वो आपको प्रोस्टेटाइटिस और जो आपका prostate enlargement है इसकी वजह से हो जाता है। तो अभी आपको समझ में आया यूरिन रिलेटेड जो कुछ प्रॉब्लम है और जो आपके सीमेन और इजैकुलेशन रिलेटेड प्रॉब्लम है ये सब आपको प्रोस्टेटाइटिस की वजह से और जो प्रोस्टेटिक enlargement है इसकी वजह से हो जाते हैं। सो ये जो prostate enlargement है इसको हमने क्या बोला था, BPH. अभी ये जो BPH है वो क्या रहता है, Being a Prostatic hyperplasia. इसको क्या बोलते हैं, Being a Prostatic hyperplasia. ये जो है इसको BPH ऐसा भी बोलते हैं और इसको prostate gland enlargement ऐसा बोलते हैं। जैसे जैसे एज हो जाता है वैसे प्रोस्टेटिक enlargement जो है वो बहुत कॉमन पाया जाता है। और ऐसा जो BPH है इसकी वजह से ब्लॉकेज यूरिन को होना या यूरिन प्रॉपर बाहर नहीं आना, और it can also cause the bladder, urine tract और the kidney problem. अभी किडनी प्रॉब्लम क्यों हो जाएंगे? क्योंकि आपका ब्लैडर जो है वो किडनी से कनेक्टेड है और ब्लैडर के ऊपर जब प्रेशर आ जाएगा तो ऑब्वियसली ये जो प्रेशर है वो आपके यूरेटर थ्रू आपके किडनी के ऊपर भी आएगा। सो किडनी रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स है वो ब्लैडर और यूरिनरी ट्रैक के हिसाब से होने वाले हैं जब आपको BPH हो जाएगा और Being a Prostatic hyperplasia हो जाएगा। तो यहाँ पे एक जो इमेज है इसमें ब्लैडर आपको दिखाई दे रहा है और ये जो है वो आपका नॉर्मल फ्लो है यूरिन का और ये जो है वो यूरेथ्रा है। ये जो आपकी prostate है वो नॉर्मल है, वो एनलार्ज नहीं हुई, उसकी साइज नहीं बढ़ी, इसकी वजह से ये जो यूरिन है वो इजीली पास आउट हो जाता है। लेकिन जब ये prostate एनलार्ज हो जाती है, इसमें इन्फ्लेमेशन हो जाता है या सूजन आ जाती है, तब क्या हो जाता है, ये जो यूरेथ्रा है उसके ऊपर कंप्रेशन आ जाता है और कंप्रेशन आने की वजह से ये जो ब्लैडर है उसके ऊपर भी प्रेशर आ जाता है।
ऐसे जो प्रॉब्लम्स है इसकी वजह से urination को प्रॉब्लम होना, यूरिन को बर्निंग होना, पेल्विस ग्रोइंग रीजन और स्क्रोटम ऐसे जो एरियाज है इसमें जो है वो pain हो जाता है। अल्सो जो इजैकुलेशन रहता है उस टाइम भी ये जो पेशेंट्स है इनमें pain रहता है। रीज़न क्या बोला था हमने, ओल्ड एज होने की वजह से प्रोस्टेटिक enlargement हो जाता है। सिक्सटी के बाद ये जो प्रोस्टेटिक enlargement है वो आपको थोड़ा सा समझ में आती है, लेकिन एटी के बाद इसकी सिवियरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अभी ऐसी जो prostate enlargement है वो आपको कहाँ पे समझ में आती है, कौन सा टेस्ट में ज़्यादा समझ में आती है? अल्ट्रासाउंड जो है वो जिसको हम सोनोग्राफी बोलते हैं, ट्रांसरेक्टल सोनोग्राफी और अल्ट्रासाउंड ऐसा बोलते हैं। ये जो है इसमें क्या होता है कि रेक्टम के एरिया से एक रॉड जो है वो इंसर्ट किया जाता है और ये जो है उसको प्रोब बोलते हैं और यही प्रोब जो है वो आपके prostate gland के पिक्चर्स क्रिएट करता है। जैसे आपने देखा होगा जो प्रेग्नेंट लेडी रहती है उसके पेट के ऊपर जो प्रोब है वो घुमाया जाता है और आपको जो बच्चा है उसके इमेज क्रिएट हो जाते हैं। वैसे ही आपके रेक्टल पार्ट से एक प्रोब जो है वो इंसर्ट किया जाता है और वो जो प्रोब है वो साउंड वेव्स क्रिएट करता है जो आपके prostate gland के पिक्चर्स जो है वो क्रिएट करता है। The next is the magnetic resonance imaging. अभी इसको क्या बोलते हैं, ये जो है वो एमआरआई टेक्निक रहती है, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। ये जो सोनोग्राफी है या अल्ट्रासाउंड है उसको कभी-कभी कंसिडर नहीं किया जाता, तो कभी-कभी तो कुछ कंसल्टेंट जो है वो एमआरआई सजेस्ट करते हैं, क्योंकि एमआरआई में prostate के जो पिक्चर्स है वो मोर डिटेल में आ जाता है। अभी ये जो एमआरआई के इमेजेस है इसकी वजह से आपके डॉक्टर को ये समझ में आता है कि ये जो है वो prostate कितना बड़ा हुआ है, इसके जो टिश्यूज़ है जिसको हम बायोप्सी बोलते हैं वो कहाँ से कलेक्ट करना है, क्यों टिश्यू कलेक्ट करना है, ये जो prostate है उसको कैंसर हुआ है या ये जो prostate है उसको सिर्फ हाइपोप्लाजिया है, मीन्स सिर्फ enlargement है या एक कौन सा लीजन है उसमें, ऐसा देखने के लिए इसके जो टिश्यूज़ है उसका सैंपल लेना जरूरी रहता है। सो मैंने क्या बोला, जो कलेक्ट करते हैं prostate का सैंपल उसको बायोप्सी ऐसे बोलते हैं। ये जो prostate है वो आपका नॉर्मल है, मीन्स उसमें सेल्स जो है वो कैंसर के प्रेजेंट है या नहीं है, ये देखने के लिए आपको prostate बायोप्सी जो है वो करना पड़ता है। prostate बायोप्सी मीन्स आपके prostate से टिश्यू लिए जाते हैं और उसका जो डिटेक्शन है वो किया जाता है। आपके prostate के वहाँ एक छोटी सी निडल जो है वो इंसर्ट की जाती है और इसका जो कलेक्शन है वो किया जाता है। मैंने अभी आपको बोला कि कैंसर है या नहीं, कैंसर रहेगा तो पूरा आपका जो prostate है वो पूरा निकाला जाएगा, उसकी कुछ ज़रूरत अभी नहीं रहेगी, क्योंकि कैंसर क्या करता है, एक जगह जो है वो दूसरी जगह पे स्प्रेड करने का काम करता है। ऐसा जो कैंसर है वो रहेगा तो आपकी prostate जो है उसको प्रॉपर रिमूव करना पड़ता है। सो आपको BPH और जो prostate enlargement है वो समझ में आया। प्रोस्टेटिक ग्लैंड रहती है और उसका enlargement होने की वजह से ब्लैडर पे, यूरिनरी ट्रैक पे और किडनी पे प्रेशर आने के चांसेस रहते हैं। prostate जो है उसकी बायोप्सी भी की जाती है।
जब ये prostate बहुत बड़ी हो जाती है तो उसको बायोप्सी के लिए, टेस्ट के लिए दिया जाता है। अल्ट्रासाउंड जैसे जो टेस्ट है उसका यूज़ करके prostate जो है उसका विजुअलाइजेशन किया जाता है। एमआरआई में भी ये जो prostate है उसको देखा जाता है कि कौन सी जो टिश्यूज़ है वो ज़्यादा एनलार्ज हुए है और ये जो है उसको बायोप्सी भी किया जाता है, जिससे ये समझ में आता है आपका जो prostate है उसको कैंसर हुआ है या नहीं। तो prostate के नीचे यहाँ पे ये जो आपको व्हाइट कलर का दिख रहा है उसको हम Seminal वेसिकल बोलते हैं और ये जो है वो भी सीमेन का प्रोडक्शन करते हैं। सीमेन मीन्स क्या रहता है, आपका जो स्पर्म है उसको मोबिलिटी और नरिशमेंट प्रोवाइड करने के लिए एक फ्रुक्टोज की ज़रूरत रहती है। ऐसा जो फ्रुक्टोज है उसका सिक्रीशन ये जो ग्लैंड है वो करती है, उसको हम Seminal वेसिकल बोलते हैं। यहाँ से ये Seminal वेसिकल का डक्ट रहता है और ये जो है वो आपके यूरेथ्रा में एंटर हो जाता है। ऐसा जो ये Seminal वेसिकल का ग्लैंड है वो अराउंड फाइव सेंटीमीटर इतना लंबा रहता है। लेकिन कभी-कभी ये जो Seminal वेसिकल है इसमें इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं या ये जो Seminal वेसिकल है उसके ऊपर सिस्ट फॉर्मेशन हो जाता है। सिस्ट फॉर्मेशन मीन्स ये पानी के बलून लाइक स्ट्रक्चर जो है वो Seminal वेसिकल पे फॉर्म हो जाते हैं। ऐसे जो Seminal वेसिकल पे पानी के सिस्ट फॉर्म हुए तो ये जो Seminal वेसिकल है वो खराब हो जाता है और वो सेमिनल फ्लूइड का सिक्रीशन नहीं करता। Seminal फ्लूइड आपके स्पर्म को नरिशमेंट प्रोवाइड करने का काम करता है। ऐसे स्पर्म जो है वो मैच्योर नहीं हुए तो आपको इनफर्टिलिटी के चांसेस रहते हैं। सो, यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर है ये आपको दिख रहा है वो आपके Seminal वेसिकल का स्ट्रक्चर है। Seminal vesicle ampulla of ductus ये जो है वो कंबाइन होके उसका इजैकुलरी डक्ट फॉर्म करते हैं, जो इजैकुलरी डक्ट आपके prostate gland में एंटर करता है। जो एम्पुला ऑफ डक्टस डिफरेंस है वो आपके वासा डिफरेंस से आ जाता है, जहाँ से आप स्पर्म जो है वो कलेक्ट करते हैं। सो ये जो Seminal वेसिकल है उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो जाता है। Seminal वेसिकल में कभी-कभी स्टोन हो जाते हैं, इसमें इन्फेक्शन आ जाता है। मैंने जैसा बोला कि सिस्ट और फ्लूइड के जो है वो गांठ उस पर तैयार हो जाते हैं और जो ट्यूमर फॉर्मेशन है वो भी उसमें हो जाता है। सो Seminal वेसिकल में जो स्टोन है वो कहाँ से फॉर्म हो जाते हैं, क्योंकि Seminal वेसिकल Seminal फ्लूइड वो फॉर्म करता है और ऐसा Seminal वेसिकल का फ्लूइड सर्कुलेट नहीं होने की वजह से वहाँ पे Seminal वेसिकल स्टोन फॉर्म हो जाते हैं। अभी ये जो है वो ट्यूबरकुलोसिस में और अदर जो इन्फेक्शन रहते हैं Seminal वेसिकल के, उनमें जो है वो ज़्यादा पाया जाता है जिनको ट्यूबरकुलोसिस है। ऐसे पेशेंट में Seminal वेसिकल में डिफॉर्मिटी या इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं, उसको वैस्कुलाइटिस ऐसा भी बोला जाता है। Then cyst, मैंने अभी आपको बोला कि जो फ्लूइड के सिस्ट रहते हैं वैसे जो सिस्ट आपके Seminal वेसिकल में आए तो वो जो है उसको सेमिनल सिस्ट ऐसा बोलते हैं। जैसे आपके कोलान के ऊपर कैंसर हुआ था, जैसे हमने prostate के ऊपर कैंसर हुआ ऐसा देखा, वैसे ही ट्यूमर जो है वो आपके Seminal वेसिकल पे भी आने के चांसेस रहते हैं। Then genital disease, जो डिसीज है आपके जन्म से ही लेके आते हैं उसको हम कंजेनाइटल डिसीज बोलते हैं। अभी ये जो है उसमें क्या हो जाता है, आपके जो Seminal वेसिकल है वो दोनों मिसिंग रहते हैं या स्मॉलर रहते हैं आपके नॉर्मल साइज से, उसको हम कंजेनाइटल Seminal वेसिकल डिसीज बोलते हैं। सो एजेनेसिस में क्या रहता है, एक तो आपका नॉर्मल जो है वो Seminal वेसिकल हमने देखा था, ये जो Seminal वेसिकल है वो ब्लैडर के बैक साइड में प्रेजेंट रहता है, ये सीमेन का प्रोडक्शन करता है। सीमेन जो आपके स्पर्म को नरिशमेंट और न्यूट्रिएंट देने का काम करता है। 70% ऑफ सीमेन जो है वो आपके Seminal वेसिकल फॉर्म करता है। नॉर्मल साइज ये जो Seminal वेसिकल की है वो 5 सेंटीमीटर रहती है। तो जो एजेनेसिस है उसमें Seminal वेसिकल जो है वो 2 सेंटीमीटर के रहेंगे, कभी-कभी ये बहुत छोटे रहते हैं तो कभी-कभी ये जो है वो बहुत बड़े हो जाते हैं। सो, ऐसा जो कंजेनाइटल डिसीज है जो आप आपके जन्म से ही लेके आते हैं ड्यू टू द आपके जो जेनेटिक चेंजेस है इसकी वजह से, उसको हम कंजेनाइटल डिसीज ऐसा बोलते हैं। Then जो सिस्टिक फाइब्रोसिस, डायबिटीज और ऑटोइम्यून डिसीज की वजह से भी आपको Seminal वेसिकल के जो प्रॉब्लम्स है वो हो जाने के चांसेस रहते हैं। अभी ऐसा जो Seminal वेसिकल के प्रॉब्लम हुए तो क्या हो जाएगा, यूरिन पे ज़्यादा अफेक्ट हो जाएगा क्या? नहीं, क्योंकि Seminal वेसिकल थोड़ा बहुत आपके यूरिन के डिफिकल्टी में इन्वॉल्व हो जाएगा, लेकिन इसका जो मेन कॉज रहेगा वो इनफर्टिलिटी रहेगा। इनफर्टिलिटी क्यों हो जाएगा? जो स्पर्म आए हैं वहाँ उनको खाना ही नहीं मिला तो क्या हो जाता है, ये स्पर्म जो है वो डाई हो जाते हैं और डाई होने की वजह से ये जो है वो इनफर्टिलिटी कॉज करती है। Then हिमेटोस्पर्मेजिया, अभी ये जो हिमेटोस्पर्मेजिया है उसमें क्या हो जाता है, आपके जो सीमेन है उसमें ब्लड आ जाता है और इसकी वजह से सीमेन प्रॉपर वर्क नहीं करता। Pain in the area and pain while the ejaculation, ये जो एरिया है आपके पेट का, पेल्विस का, वो इजैकुलेशन के टाइम में pain क्रिएट करता है। ऑल्सो नॉर्मली भी ये जो पेल्विस रीजन है उसमें pain होता है। डिफिकल्टी इन urination, आपकी जो urination है उसमें डिफिकल्टी आने के चांसेस भी रहते हैं। लोअर सीमेन वॉल्यूम, अभी ये जो Seminal वेसिकल है वो 5 सेंटीमीटर का है और कभी-कभी ये 2 सेंटीमीटर का रहेगा, तो जो 2 सेंटीमीटर का Seminal वेसिकल है वो कम सीमेन का प्रोडक्शन करेगा और कम सीमेन का प्रोडक्शन जो है वो लोअर सीमेन वॉल्यूम जो है वो डिटेक्ट करता है। तो अभी आपको समझ में आया Seminal वेसिकल जो है वो कितना इंपॉर्टेंट रहते हैं। इनफर्टिलिटी कॉज होती है, pain होता है, urination में प्रॉब्लम हो जाती है और Seminal फ्लूइड जो है वो भी कम सिक्रेट हो जाता है। सो ये जो दिख रहे हैं वो आपके Seminal वेसिकल है। ए जो है वो आपका big seminal vesicle means normal seminal vesicle है। तो यहाँ पे ये जो छोटा है वो आपका बी है, ये स्मॉलर हो गया है। इसके पैरेलल एक जो ट्यूब है उसको हम एम्पुला ऑफ डक्टस वासा डिफरेंस बोलते हैं। यहाँ से ही स्पर्म जो है वो आ जाते हैं। तो Seminal वेसिकल यहाँ पे प्रेजेंट है। और ये जो है वो आपकी prostate gland है। Prostate gland enlargement जो है वो होने की वजह से यूरिन के बहुत सारे प्रॉब्लम जो है वो क्रिएट हो जाते हैं। Next is the epididymitis. अभी ये जो Epididymitis है वो क्या है, आपके जो टेस्टिस है, ये जो हमने टेस्टिस देखे थे जो स्पर्म का प्रोडक्शन करते हैं, उसके ऊपर ये जो कैप है उसको हमने एपिडाइडमिस बोला था। और इसको जब इन्फेक्शन हो जाता है तो इसको Epididymitis ऐसा बोलते हैं। अभी ये जो आपका एपिडाइडमिस है उसमें क्या किया जाता है, ये जो स्पर्म आपके टेस्टिस ने रिलीज किए है उसको मैच्योर करने का काम और स्लाइटली मोबिलिटी देने का काम ये जो आपका एपिडाइडमिस है वो करता है। और ऐसा जो एपिडाइडमिस को इन्फेक्शन हुआ तो क्या हो जाएगा, ये जो स्पर्म है उसको मैच्योरिटी ही नहीं मिलेगा। सो क्या रहता है Epididymitis, इसको इन्फेक्शन हुआ उसको हम टाइटिस ऐसा बोलते हैं। अभी ये जो कौन से भी एज में मेल को Epididymitis हो जाने के चांसेस रहते हैं। ऐसे नहीं कि ये जो है वो फिक्स आपके बर्थ के टाइम ही हो जाएगा, या ऐसा नहीं है कि ये जो इन्फेक्शन है वो आपको ओल्ड एज में ही हो जाएगा, ऐसा नहीं। ये जो है वो कौन से भी एज में आपको Epididymitis हो जाता है। ये जो इन्फेक्शन है वो कॉज होता है आपको बैक्टीरिया की वजह से, जो सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन की वजह से भी ऐसे जो Epididymitis हो जाने के चांसेस रहते हैं। इसके वजह से कभी-कभी आपके जो टेस्टिस है उनमें भी इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। सो बैक्टीरिया की वजह से और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन की वजह से आपको Epididymitis हो जाता है। सो क्रोनिक Epididymitis, क्रोनिक बहुत बार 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 हो रहा है और आपको सिक्स वीक से भी ज़्यादा ये इन्फेक्शन है, उसको हम क्रोनिक एपिडाइडमिस ऐसा बोलते हैं। सिम्टम जो एपिडाइडमिस है वो धीरे धीरे हो रहा है तो इसके जो सिम्टम्स है वो स्लोली क्रिएट होते हैं। सम ये जो क्रोनिक एपिडाइडमिस है इसका जो कॉज है वो बहुत बार समझ में भी नहीं आता। सो, इसमें जो है वो क्या हो जाता है कि जो स्क्रोटल बैग है उसको स्वेलिंग आ जाता है, pain हो जाता है। सो ये जो है वो आपके एपिडाइडमिस के चांसेस रहते हैं। ये जो स्क्रोटम बैग है उसको स्वेलिंग आने की वजह से एपिडाइडमिस हो सकता है, या उसमें आपकी जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वो परमानेंटली डैमेज हो जाएगी। ऐसा जो इन्फेक्शन हुआ या पेनिस से क्या हो जाएगा, पस जनरेट हो जाएगा या डिस्चार्ज आएगा, और ऐसा जो Epididymitis है उसकी वजह से आपका जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वो खराब होने के चांसेस रहते हैं। हमने कॉजेस क्या देखे, ये जो गोनोरिया है या क्लामोडिया है, इसकी वजह से जो है वो यंग और सेक्सुअली ट्रांसमिटेड एक्टिव मेल में इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। अदर इन्फेक्शन जैसे कि बैक्टीरिया रहते हैं, बहुत सारे वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से आपको Epididymitis होने के चांसेस रहते हैं। ये जो आपका यूरिन है वो एपिडाइडमिस में कैसे आ जाता है? अभी ऐसा जो एपिडाइडमिस है वो तो स्टोर करता है स्पर्म को, लेकिन कभी-कभी ब्लॉकेज हुआ आपका यूरेथ्रा तो क्या हो जाता है, ये ही पाथवे है आपका यूरिन का। सो इसमें जो है वो आपके एपिडाइडमिस में यूरिन आने के चांसेस रहते हैं और इसकी वजह से आपका जो एपिडाइडमिस है वो ख़राब हो जाता है। देन ट्रॉमा, ये जो ट्रॉमा है ग्रोइंग रीजन को इंजरी होने की वजह से आपको जो है वो एपिडाइडमिस हो जाता है। देन ट्यूबरकुलोसिस, जैसे हमने देखा कि Seminal वेसिकल को भी ट्यूबरकुलोसिस किसी भी रीजन को रहेगा तो ये जो ट्यूबरकुलोसिस है वो हो जाएगा। वैसे ही रेयरली जो है वो एपिडाइडमिस में भी ट्यूबरकुलोसिस का इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं। सो, यहाँ पे एक जो है वो आपका एपिडाइडमिस नॉर्मल है तो एक साइड जो है वो इन्फ्लेम हुआ है, इरिटेशन हुआ है और स्वेलिंग भी आया है। सो एपिडाइडमिस आपको समझ में आया। आपके टेस्टिस के बैक साइड में एक कॉइल्ड स्ट्रक्चर रहता है, उसको हम एपिडाइडमिस बोलते हैं। वो जो है वो स्पर्म को स्टोर करने का और कैरी करने का काम करता है। तो कैसे आपकी, आपकी जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है उसको हेल्दी रख सकते हैं और फंक्शनिंग रख सकते हैं। स्टॉप स्मोकिंग और जो टोबैको जैसे प्रोडक्ट है वो आप यूज़ करना छोड़ना चाहिए। आपको हेल्दी हैबिट जो है वो रहनी चाहिए, हेल्दी डाइट आपका रहना चाहिए। आपने बहुत ज़्यादा वो अपने पानी पीना चाहिए। Reaching and maintaining the healthy weight, आपका जो वेट है वो प्रॉपर होना चाहिए। और प्रैक्टिसिंग अ सेफ से एक्सरसाइज जो है वो आपकी रेगुलर होनी चाहिए। ड्रिंकिंग अल्कोहल जो है वो भी आपको नहीं होना चाहिए। जो स्लीप है वो भी आपकी प्रॉपर होनी चाहिए। और जो प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है, जैसे आप स्पोर्ट्स खेल रहे हैं तो आपके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है उनको प्रोटेक्शन के लिए जो प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट रहते हैं उनका यूज़ करना चाहिए। आपकी जो रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेगी। सो, अभी आपको समझ में आया। इसके पहले के लेक्चर में हमने जो है वो टेस्टिस के जो डिसऑर्डर रहते हैं वो क्या रहते हैं, स्पर्मेटिड कॉर्ड के डिसऑर्डर क्या रहते हैं, इसके बारे में हमने, और स्क्रोटम बैग है उसमें जो है हाइड्रोसिल क्या रहता है इसके बारे में पूरी जानकारी ली थी। अभी के लेक्चर में हमने जो है वो Seminal वेसिकल क्या रहता है, prostate gland क्या रहता है, इसकी इन्फेक्शन हुआ तो क्या रहती है, इसके डिसऑर्डर क्या रहते हैं, इसके बारे में देखा है। ऑल्सो जो एपिडाइडमिस रहता है उसको इन्फेक्शन हुआ तो क्या रहेगा, और नॉर्मल जो आपको हेल्दी आपकी रिप्रोडक्टिव सिस्टम रखनी होगी तो उसमें आप क्या-क्या कर सकते हैं इसके बारे में हमने पूरी जानकारी ली है। Thanks for watching and don't forget to like, share and subscribe.